Hello guys, welcome back to the कैसे करे टेक यूट्यूब चैनल। गाइस आज की इस video में मैं आप लोगों को व्हाट्सएप के स्टेटस सेक्शन में आने वाली एक जो है छोटी सी प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूं, जो कि है छोटी सी लेकिन ये काफ़ी प्रॉब्लमेटिक बन जाती है जब हमारे द्वारा अपलोड की जाने वाली स्टेटस जो है वो हमें तो दिखाई देती है लेकिन किसी और को नहीं दिखाई देती है, और ना ही हमें ये पता चल पाता है कि हमारी WhatsApp Status कौन-कौन देखता है, और हमें कुछ इस तरीके से एक आई पे क्रॉस आइकॉन देखने के लिए मिलता है। तो अब इसका क्या solution है और किस तरीके से हम लोग इसे फिक्स कर सकते हैं, अगर आप भी इस बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी इस छोटी सी video को पूरा जरूर देखिएगा, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि आपका WhatsApp Status कौन-कौन देखता है, ये सेटिंग वापस से कैसे चालू कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों video को पूरी तरीके से शुरू करते हैं और जानते हैं। गाइस मैसेजिंग के लिए आप लोग व्हाट्सएप का तो यूज़ करते ही होंगे, लेकिन जब आप लोग व्हाट्सएप में status upload करते हैं और अगर आप लोगों को कुछ इस तरीके की एक एरर देखने के लिए मिलती है तो ये आप लोगों को काफ़ी जो है वो माइंड से डिस्टर्ब कर देती है कि भाई ये क्या प्रॉब्लम हो रही है, तो इसका solution क्या है। इसके solution के लिए दोस्तों आप लोगों को क्या करना है कि राइट साइड में दिख रहे थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और फिर आप लोगों को चले जाना है settings में। settings में जाने के बाद में अब आप लोगों को क्या करना है कि आपको चले जाना है अकाउंट सेक्शन में, और यहाँ पर आप लोगों के सामने जो है वो कुछ छः सात ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे और इसमें आपको चले जाना है प्राइवेसी सेक्शन में। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने जो है काफ़ी सारे कुछ ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको दोस्तों जो है दो चीज़ों को चेक करना है। सबसे पहली चीज़ तो ये चेक करना है कि अगर आप लोगों के स्टेटस में जो है यहाँ पर ये देखिए ज़रा स्टेटस सेक्शन में अगर ये सेकंड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करा हुआ है तो आपको सबसे पहले माय कॉन्टैक्ट्स वाले पर क्लिक करके जो है इसे चेंज कर देना है और इसे जो है सिंपली डन कर देना है। लेकिन अगर ये ऑप्शन बिल्कुल नॉर्मल है और फिर भी आप लोगों को ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है तो आप लोगों को क्या करना है, रीड रिसिप्ट्स जो है इस बटन को ऑन कर देना है। जैसे ही आप इस बटन को ऑन करेंगे और फिर इसके बाद में आप लोगों को बैक आ जाना है और बैक आने के बाद में आपको चला जाना है अब स्टेटस सेक्शन में। स्टेटस सेक्शन में आने के बाद में अब आप लोग जहाँ पर देख पाएंगे कि अब आप लोगों को आई का जो क्रॉस था वो यहाँ से हट जाएगा और आप लोगों को यहाँ पर जो है एक आई का पूरा बटन देखने के लिए मिलेगा। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ फिर से, ये देखिए ज़रा। अब अगर कोई भी व्यक्ति आपकी स्टेटस देखेगा तो वो जो है व्यू यहाँ पर ऐड हो जाएगा। मैं कुछ टाइम का जो है थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर लेता हूँ, ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है वो व्यू काउंट हो जाएगा।
सो गाइस, अब आप देख सकते हैं कि वो जो है व्यू यहाँ पर काउंट हो चुका है और मेरी एक फ्रेंड ने जो है यहाँ पर इस स्टेटस को देखा है और आप लोगों को भी जो है यहाँ पर वो व्यू देखने के लिए मिल रहा है। सो गाइस, इस तरीके से अगर आप लोग इस सेटिंग को चेंज करते हैं तो इसके बाद से जो है आप लोगों का स्टेटस जो है वो दूसरों को तो शो होगा ही, लेकिन साथ में जो है आप लोगों को भी देखने के लिए मिल जाएगा कि कितने यूज़र्स ने आपकी स्टेटस को देखा है, जिससे कि आप लोगों को ये पता चल सकेगा कि आपका WhatsApp Status कौन और कब कब देख रहा है। तो दोस्तों, इस video me maine आप लोगों को व्हाट्सएप की स्टेटस प्रॉब्लम को फिक्स करना सिखाया है। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे इस कैसे करें टेक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। So okay guys, this is कैसे करें tech YouTube channel signing off, bye bye.